आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे अंग्रेजी बोलने के लिए जरूरी शब्द। देखिए, जरूरी शब्द जो है वो तो लगभग आपको जो भी शब्द आप पढ़ेंगे जरूरी है तभी पढ़ रहे हैं, करेक्ट, अग्री करते हैं इस चीज पर। लेकिन आज के जो शब्द है वो सिर्फ नॉर्मल से शब्द नहीं है, वो ऐसे शब्द सिर्फ नहीं है जिनको हाँ भाई पढ़ लिया, लिख लिया और हो गया काम। जी नहीं, ये शब्द आपके वाक्यों को आधार प्रदान करते हैं। आधार मतलब बेस, आपके शब्दों को एक बेस प्रोवाइड करते हैं। आप एक, आप कोई भी वाक्य हिंदी में बोल रहे हैं उसका एक मीनिंग है, वो सही मीनिंग अंग्रेजी में आ जाए उसके लिए इन शब्दों का इस्तेमाल हो जाता है, है ना। तो सबसे ज्यादा काम आने वाले, सबसे ज्यादा जरूरी वाले शब्द याद रखिएगा। दो तीन चीजें बातें इन शब्दों के लिए। सबसे पहली चीज, आपके वाक्यों को आधार प्रदान करते हैं। आप जो हिंदी में बोल रहे हैं उसको एज इट इज English में जब आप कन्वर्ट करते हैं तो वो ताकि सही मायने उसके निकल पाए, उसको बनाने में इन शब्दों का काम बहुत ही अहम होता है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। Hey everyone, welcome to Be Banker spoken English class. मैं हूं प्रीति मैम, स्वागत है आपका आज की क्लास में। तो इन शब्दों को कंटिन्यू करेंगे, उसके पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं इस क्लास को, तो सब्सक्राइब बटन पे हिट करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी हमारी आगे कोई क्लास आए आपको जरूर पता लग जाए। और चलिए इसी के साथ क्लासेस को शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है डी ओ, इसको डू पढ़ते हैं। देखिए ओ लिखा हुआ है लेकिन पढ़ेंगे डू। क्या पढ़ेंगे? डू। तो डी ओ इसको डू पढ़ते हैं और इस उच्चारण इसका डी यू के तरफ से डी यू क्यों होता है, डी ओ क्यों नहीं होता है, ये अगर आपको जानना है तो आपको रीडिंग वाले क्लासेस जरूर करने चाहिए। तो आपको पता है मैं किस बारे में बात कर रही हूँ, तो डेफिनेटली आप रीडिंग वाले क्लासेस को जरूर चेक कर लिया करें। रीडिंग वाले क्लासेस में मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आपको वहां पर मिल जाएगा। चलिए, तो डू जो है उसका जो अर्थ होता है वो होता है क्या ता हूं या क्या ते हैं, अगर आप किसी वाक्य में इस्तेमाल कर रहे हो। मतलब ये जो मैं बताती हूँ ये हिंदी होती है बेसिकली वाक्य की, ठीक है। तो आप हिंदी वाले अपने वाक्य में अगर क्या ता हूं का इस्तेमाल कर रहे हैं या क्या ते हैं का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी अंग्रेजी में डू का इस्तेमाल होगा। और क्योंकि डू का इस्तेमाल होगा तो आपका क्या ता हूं या क्या ते है जो है वो अपना क-, वो कवर कर लेगा। डू एकमात्र, एक, मतलब एकमात्र शब्द डू अगर आप वाक्य में डाल देते हैं तो ये पूरा का पूरा वो कवर कर लेगा, ठीक है। इसीलिए मैंने कहा सबसे ज्यादा जरूरी शब्द। तो डू का इस्तेमाल आप कर सकते हैं आई, यू, वी और दे के साथ। जैसे क्या मैं जाता हूं, डू आई गो। क्या मैं जाता हूं, डू आई गो। अब इस वाक्य में ध्यान दीजिए, क्या ता हूं, डू आपको दिख गया, डू ने कवर कर लिया। अब बचा क्या मैं, जिसकी अंग्रेजी होती है आई, और जाने की बात हो रही है तो ये तो आंख बंद करके आप बता सकते हो कि भाई गो लगेगा।
बन गया डू आई गो, क्या मैं जाता हूं, डू आई गो। अगला शब्द है does, D O E S does. बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है डू से, एक डिफरेंस है और वो मेजर डिफरेंस है, सबसे जरूरी डिफरेंस है। ये डिफरेंस आप भूलें आपका वाक्य गलत। इसका डिफरेंस ये है कि डू का इस्तेमाल आई, यू, वी और दे के साथ जहां पर होता है, वहीं पर डज का इस्तेमाल जो है वो ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ होता है। किसके साथ होता है? ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ। और हिंदी तो भाई इसकी वही है, क्या ता है क्या ती है, और क्योंकि ही, शी, इट और नेम के साथ इस्तेमाल हो रहा है तो हूं का इस्तेमाल तो इसमें होगा नहीं, है ना। बात साफ है। क्या वह पढ़ाई करता है? डज ही स्टडी. क्या वह पढ़ाई करता है? डज ही स्टडी. तो क्या ता है, डज ने काम कर दिया। वह की बात हो रही है, वह का मतलब ही होता है अंग्रेजी में, और स्टडी यानी कि पढ़ना, पढ़ाई की बात हो रही है तो स्टडी शब्द लगेगा ही लगेगा। ओके, आगे समझ में। अगला शब्द है डिड, डी आई डी, इसको डिड पढ़ते हैं। क्या ता था, क्या ते थे, क्या ती थी, इस तरीके से इसका इस्तेमाल होता है और इसका इस्तेमाल जी सबके साथ होता है, ठीक है। I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या आप जाते थे? डिड यू गो. क्या आप जाते थे? डिड यू गो. तो क्या यहाँ पर क्या ते थे का इस्तेमाल तो डिड ने कंप्लीट कर दिया। आप यानी कि यू, अगेन जाने की बात हो रही है तो वर्ब में गो लगेगा, तो डिड यू गो और ये आपका वाक्य हो गया कंप्लीट। आई बात समझ में। अगला शब्द है have, H A V E, have. Very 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 important word और बहुत वर्सेटाइल, मतलब विविध तरीकों से इसका इस्तेमाल होता है। तो हैव के बारे में दो तीन बातें जो हैं वो गांठ बांध लीजिए और जान जाइए। चलिए बताती हूँ। अगर आपको कुछ भी नहीं आता ना हैव के बारे में, अगर आपको कुछ भी नहीं पता है भाई कि मुझे तो नहीं पता हैव क्या है, आज मैं आपको बता दे रही हूँ हैव क्या है, और इसको गांठ बांध के बिल्कुल जेब में रख लीजिएगा, जेब में रख लीजिए, पर्स में रख लीजिए, कहीं भी रख लीजिए, पर रख जरूर लीजिए। सबसे पहली चीज, हैव का इस्तेमाल कुल दो तरीकों से होता है। सबसे पहला तरीका है मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया, दूसरा है हेल्पिंग वर्ब यानी कि सहायक क्रिया, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। हैव का इस्तेमाल जब मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया के तौर पर हो रहा हो तो उसका जो अर्थ है हिंदी वाक्य में वो होता है पास है। क्या अर्थ होता है? पास है। वाक्य में या तो पास है लिख रहा हुआ होगा, या आप मतलब आप बोल रहे होंगे, या फिर उसका जो मीनिंग है वो कुछ ऐसा ही निकल करके आ रहा होगा कि पास है, जिससे आपको समझ में आ रहा होगा। ये हुई बात जब मेन वर्ब के तौर पर हैव का इस्तेमाल होता है तब। अच्छा, इस्तेमाल में एक बहुत अहम चीज होती है, दैट इज उसका यूजेज, मतलब रूल क्या होता है यूज का, वो ये होता है कि हैव का इस्तेमाल आई, यू, वी और दे के साथ ही होता है। समझ आ गई? आई, यू, वी और दे के साथ ही होता है, चाहे हैव मेन वर्ब में इस्तेमाल हो रहा हो, हेल्पिंग वर्ब में इस्तेमाल हो रहा हो, आई, यू, वी, दे के साथ ही इसका इस्तेमाल किया जाता है।
मेरे पास एक किताब है I have a book मेरे पास एक किताब है I have a book अब समझिए कैसे बना। पास है इस आपको हिंदी वाक्य में आपने कहा तो हैव होगा, ये तो समझ में आ गया। मेरा, मैं, मुझे आई का इस्तेमाल होता है है ना? हो गया। एक किताब a book I have a book मेरे पास एक किताब है I have a book बस आपका बन गया वाक्य। इसके बाद बात करते हैं हैव जब helping verb यानी कि सहायक क्रिया के तौर पर इस्तेमाल हो रहा हो तो यहाँ पर आपको हैव का सीधे सीधे कोई शाब्दिक अर्थ नहीं मिलेगा, लेकिन वाक्य जो है हैव के बिना अधूरा लगेगा। कैसे? आप पढ़ाई कर चुके हैं you have studied अब इस वाक्य से हैव को हटा दीजिए। You studied जो कि एब्सोल्युटली गलत है है ना? ना इसका कोई मतलब बनता है और ना ये सही है, ना ग्रामेटिकली सही है, ना बोलने वाइज सही है तो हैव जो है ज़रूरी है। तो ये हैव क्या कर रहा है इस वाक्य में, इस अंग्रेज़ी वाक्य में? ये इस वाक्य को सही जामा पहनाने का काम कर रहा है, यानी कि मदद कर रहा है। तो हो गया ना have helping verb. Rule जो है हैव का वो सेम रहेगा। अगेन helping verb के तौर पर भी जब भी हैव इस्तेमाल हो आई you we दे के साथ ही होगा। याद रहेगी बात। चलिए तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप चाहते हैं अपनी टेंसेस पे टेंसेस के टॉपिक पर मास्टरी करना, बेसिक प्लस Spoken English के फ्री कोर्स करना और मिनी Spoken English के फ्री कोर्स करना, तो ये तीनों ई बुक्स जो हैं वो अवेलेबल है इनके लिंक्स के साथ, मतलब इनकी जो क्लास वाली लिंक है उनके साथ। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ नीचे जो आपको लिंक दिख रहा है डब्ल्यू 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 डॉट, उसको आप अपने मोबाइल ब्राउजर पर टाइप करिए, उसको सर्च बटन जैसे ही क्लिक करेंगे आप एक ऐसे पेज पर पहुंचेंगे जहां पर आपको ये तीनों ई बुक्स दिख जाएंगी और आप इन तीनों ई बुक्स को वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। अगला शब्द है has, H A S, has इसको पढ़ते हैं। इसका इस्तेमाल भी काफी अच्छा है, काफी बढ़िया है। इसका इस्तेमाल मेन वर्ब, helping verb दोनों के तौर पर होता है। इसका अर्थ भी होता है पास है। मान के चलिए आपने हैव को पढ़ा है तो हैज का मतलब भी आपको पता है और उसका इस्तेमाल भी पता है, लेकिन रूल उसका नहीं पता है। रूल क्या है भाई? रूल ये है कि हैज का इस्तेमाल ही, she, it और किसी भी नाम के साथ ही होगा। इसको गांठ बांध लीजिए। यही बेसिक और सबसे बड़ा मेजर डिफरेंस है हैव और हैज में। यूजेज जो है इनकी उसी अकॉर्डिंगली बट जाती हैं। जैसे उसके पास एक कार है, he has a car, he has a car, उसके पास एक कार है, ही हैज अ कार। अब देखते हैं helping verb के तौर पर जब इस्तेमाल हो, उसने पढ़ाई कर ली है, ही हैज स्टडीड। इस वाक्य में, हिंदी वाले वाक्य में हैज का शाब्दिक अर्थ सीधे तौर पर आपको नहीं दिखेगा, लेकिन अंग्रेजी वाले वाक्य से अगर हैज आपने जैसे ही गायब किया, वाक्य के मायने ही बदल जाएंगे, वाक्य गलत हो जाएगा। तो ही हैज स्टडीड जरूरी है हैज यहाँ पर, और हैज यहाँ पर helping verb का रोल अदा कर रहा है। चाहे हैव, चाहे हैज जो है वो helping verb के तौर पर इस्तेमाल हो रहा हो, मेन वर्ब के तौर पर इस्तेमाल हो रहा हो, इसका यूजेज ही, she, it और किसी भी नाम के साथ ही होगा।
अगला शब्द है हैड, जिसका मतलब होता है पास था। ये भी दो तरीकों से इस्तेमाल होता है, मेन वर्ब और helping verb दोनों के तरीकों से। सबसे बढ़िया बात जो हैड की है वो ये है कि ये सबके साथ इस्तेमाल होता है, तो आपको एक्स्ट्रा में कुछ रूल याद रखने की जरूरत नहीं पड़ती है। समझते हैं, उनके पास एक कार था, दे हैड अ कार। उनके पास एक कार था, they had a car. Helping verb के तौर पर जब इस्तेमाल होगा तो भी ये रूल एप्लीकेबल रहेगा, मतलब नो रूल्स कि ये सबके साथ इस्तेमाल होता है, ये आपको याद रखना है। वह पढ़ाई कर चुका था, ही हैड स्टडीड। यहाँ पर हैड वाक्य बनने में मदद कर रहा है, तो ये helping verb का रोल यहाँ पर अदा कर रहा है। अगला शब्द है will, W I double L will. इसका इस्तेमाल वाक्य के अंत में अगर आपको उंगा, इंगे, एगी या एगा दिख जाए तो विल का इस्तेमाल अंग्रेजी वाले वाक्य में होता है। इसका इस्तेमाल भी सबके साथ होता है, तो एकदम इसके बारे में निश्चिंत रहना है कि विल से रिलेटेड कोई रूल आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। वह जाएगा, ही विल गो। वह जाएगा, ही विल गो. वुड की बात कर लेते हैं, विल की बात कर ली तो वुड की बात करनी जरूरी है। वुड का इस्तेमाल होता है जब भी वाक्य के अंत में गा, गे, गी आपको दिखे तो वुड का वुड का इस्तेमाल करना है उसकी अंग्रेजी में। लेकिन आपको ये ध्यान रखते हुए इस्तेमाल करना है जो वाक्य है वो संभावना जताता हुआ दिखे आपको तो ही आप वुड का इस्तेमाल करेंगे। और बढ़िया बात ये, क्योंकि विल का इस्तेमाल भी सबके साथ होता है तो रूल यहाँ पर भी काम करेगा, वुड का इस्तेमाल भी सबके साथ कर सकते हैं, यानी कि I you we they he she it और किसी भी नाम के साथ। उन्होंने कहा कि वे मेरी मदद करेंगे, they said that they would help me. आपको किन्हीं ने प्रॉमिस कर दिया, आपने आ, आप आके किसी को बता रहे हो कि उन्होंने कहा है कि वो मेरी मदद करेंगे। अब आप संभावना जता रहे हो क्योंकि आपको नहीं पता है कि वो अपनी प्रॉमिस कितनी देर तक रखेंगे या रखेंगे भी या नहीं। तो आपने जो बात कही, आपने जो लाइन कही, वो संभावना जताने वाली हुई, इसी वजह से वुड का इस्तेमाल इस वाक्य में हुआ। अगला शब्द है shall, S H A double L shall. अब विल की बात करेंगे, वुड की बात करेंगे, शैल की बात नहीं करेंगे अगर, तो कमेंट सेक्शन में बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कंफ्यूज होते हैं कि मैम आपने तो शैल के बारे में नहीं बताया। तो चलिए भाई आपको मैं शैल के बारे में भी बता दूं। शैल का इस्तेमाल जो है अब Spoken English में व्यवहारिक तौर पर नहीं किया जाता है। इस वजह से जब मैं आपको क्लासेस कराती हूँ तो मैं ये कहती हूँ कि जो ज़रूरी है उसको पढ़ें, जो गैर ज़रूरी है उसको आप नहीं भी जानेंगे तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। खैर, शैल का इस्तेमाल जो है वो गा गे गी के तौर पर जब होता था तब होता था कि वाक्य के अंत में अगर आपको गा गे गी दिखता है तो शैल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, लेकिन अब नहीं कर सकते हैं क्योंकि अब ये व्यवहारिक तौर पर Spoken English में इस्तेमाल नहीं होता। यानी कि कॉन्वर्सेशन, बातचीत जब आप करें अंग्रेजी में किसी से तो शैल का यूजेज नहीं करते हैं हम लोग। क्लियर हो गई, शैल का कोई कंफ्यूजन नहीं। अब कमेंट नहीं करोगे ना कि मैम शैल का यूजेज नहीं बताया।
चलिए, आगे बढ़ते हैं, दूसरे शब्द की बात करते हैं। शैल तो अब चलो भाई इस्तेमाल नहीं होता है, लेकिन शुड ज़रूर इस्तेमाल होता है और धड़ल्ले से इस्तेमाल होता है, बढ़िया तरीके से इस्तेमाल होता है। शुड का इस्तेमाल होता है चाहिए के तौर पर, जब भी आप किसी वाक्य में इस्तेमाल करते हैं, उसे ये करना चाहिए, उसे जाना चाहिए, उसे खाना चाहिए, अरे उसने बहुत दिन से नहाया नहीं, उसे नहाना चाहिए, उसे ये काम करना चाहिए, उसे सुबह जल्दी उठना चाहिए। तो आप इन सारे वाक्यों की अंग्रेजी में शुड का इस्तेमाल करोगे। शुड का इस्तेमाल वेरी ब्यूटीफुली सबके साथ होता है, I you we they he she it और किसी भी नाम के साथ हो जाता है। और जैसे तुम्हें जाना चाहिए यू शुड गो. एक बात का जो ध्यान रखेंगे शुड के इस्तेमाल में दैट इज कि ये सुझाव देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सुझाव देने वाले वाक्य जब भी इस्तेमाल करेंगे तो शुड का इस्तेमाल करेंगे। अगला शब्द है can, C A N can. इसका इस्तेमाल होता है सकता है, सकती है, सकता हूं, सकते हैं। वाक्य में आप जब भी इस्तेमाल कर रहे हो उसके अंग्रेजी में कैन का इस्तेमाल करेंगे। एक बात ध्यान रखेंगे कैन का इस्तेमाल करते वक्त, दैट इज कि कैन जो है वो क्षमता दिखाने के काम आता है, एबिलिटी दिखाने के काम आता है। तो कैन का इस्तेमाल भी कैसे वाक्यों में करेंगे? वैसे ही वाक्यों में करेंगे, है ना, कि जो क्षमता दिखाने वाले या एबिलिटी दिखाने वाले वाक्य हो, और इस्तेमाल सबके साथ होता है तो टेंशन वाली कोई इसमें बात है नहीं। हम लोग ये कर सकते हैं, वी कैन डू दिस. हम लोग ये कर सकते हैं, we can do this. Could की बात कर लेते हैं, C O U A C O U L D, could इसको पढ़ते हैं, एल जो है वो साइलेंट रहता है। ये कैन का पास्ट फॉर्म है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। कैन का पास्ट फॉर्म है तो क्योंकि कैन एबिलिटी दिखाता है तो कुड भी क्या दिखाएगा, एबिलिटी ही दिखाएगा। इस्तेमाल इसका सका सकी सके या पाया पाई पाए के तौर पर होगा। इस्तेमाल आप सबके साथ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं ये नहीं कर सका, I could not do it. मैं ये नहीं कर सका, I could not do it. अगला शब्द है may, M A Y may. इसका इस्तेमाल होता है, इसका इस्तेमाल आप देख लीजिए होता है सकता है, सकती है, सकता हूँ, सकते हैं। लेकिन मे के बारे में जो बात है वो ये है कि मे का इस्तेमाल सबसे पहले तो सबके साथ कर सकते हैं, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ ये है कि मे जो है वो रिक्वेस्ट, परमिशन, अनुरोध को दिखाता हुआ होता है, ठीक है। तो आप जब भी ऐसा कोई वाक्य इस्तेमाल कर रहे हो जो रिक्वेस्ट, परमिशन या अनुरोध को दिखाता हो, वहां पर उसकी अंग्रेजी में आप मे का इस्तेमाल करेंगे। अगला शब्द है माइट, जिसका इस्तेमाल होता है शायद सकता है, शायद सकती है, शायद सकते हैं के तौर पर। जैसे शायद बारिश हो सकती है, it might rain, it might rain. तो जैसा कि मैं बता रही थी, मे का इस्तेमाल आप सकता है, सकती है, सकता हूं, सकते हैं के तौर पर कर सकते हैं, और ये संभावना या अनुमति या अनुरोध जताने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि हमें देर हो सकती है, वी मे बी लेट। ये क्या बोल रहे हैं, संभावना जता रहे हैं, वी मे बी लेट, हमें देर हो सकती है, वी मे बी लेट. बढ़ते हैं आगे। माइट शब्द मैंने आपको ऑलरेडी करा दिया, जहां पर शायद सकता है या शायद सकती है के तौर पर माइट इस्तेमाल हो जाता है।
तो चलिए बढ़ते हैं आगे, मस्ट की बात करते हैं। मस्ट एक शब्द है जिसका मतलब होता है अवश्य चाहिए। क्या मतलब होता है? अवश्य चाहिए, और ये सबके साथ इस्तेमाल होता है, ये आपको याद रखना चाहिए। चलिए, आपको अवश्य जाना चाहिए, यू मस्ट गो। आपको अवश्य जाना चाहिए, यू मस्ट गो। अगला शब्द है इज, आई एस इज बहुत इस्तेमाल होता है, तो पक्के तौर पर याद रखिएगा, चाहे हिंदी में हो अंग्रेजी में हो, आ, इनका इसका जो मतलब है ना वो हिंदी में वो बहुत इस्तेमाल होता है। मतलब क्या है भाई? मतलब है, है, मतलब ही यही है। जी हाँ, रूल है कि ये इस्तेमाल ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ होता है। जैसे वह एक डॉक्टर है, ही इज अ डॉक्टर। वह एक डॉक्टर है, ही इज अ डॉक्टर। अगला शब्द है एम, जिसका मतलब होता है हूँ, और ये सिर्फ और सिर्फ आई के साथ ही पार्टनरशिप करता है, यानी कि आई के साथ ही आप एम का इस्तेमाल करते हैं। मैं एक शिक्षक हूँ, आई एम अ टीचर। मैं एक शिक्षक हूँ, आई एम अ टीचर। अगला शब्द है आर, जिसका मतलब होता है हैं। देखिए उच्चारण अलग हो गया, हैं इसका उच्चारण हुआ। यू वी दे के साथ इस्तेमाल होता है, जैसे वे लोग शिक्षक हैं, दे आर टीचर्स। वे लोग शिक्षक हैं, दे आर टीचर्स। अगला शब्द है वॉज, जिसका मतलब होता है था या थी, वाक्य के अंत में आएगा। इस्तेमाल आई, ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ होता है। मैं एक लेखक था, आई वॉज अ राइटर। मैं एक लेखक था, आई वॉज अ राइटर। वर अगला शब्द है हमारा, इस्तेमाल थे के तौर पर होता है और सबसे जरूरी इस्तेमाल ये यू, वी और दे के साथ ही होता है, इसका ध्यान रखना है। जैसे हम खेल रहे थे, वी वर प्लेइंग। हम खेल रहे थे, वी वर प्लेइंग। अगला शब्द है बी, बी ई, इसको उच्चारण लेकिन बी ही करते हैं, इसका मतलब होता है हो या होना। सबके साथ इस्तेमाल होता है तो ये बढ़िया बात हो जाती है इसकी, है ना। जैसे कोई भी हो सकता है, इट कैन बी एनी वन, ये कोई भी हो सकता है, it can be any one. Being अगला शब्द है, बी की बात करें, बीइंग की बात ना करें, ऐसा कैसे हो सकता है, है ना। बीइंग की बात करते हैं, चलिए, हो रहा है या किया जा रहा है, अगर आप अपने वाक्य में कह रहे हैं तो बीइंग का इस्तेमाल करेंगे उसकी अंग्रेजी में। I you we they he she it और किसी भी नाम के साथ इस्तेमाल ये हो जाता है। मेरे लिए ये कठिन हो रहा है, it is being tough for me. ये मेरे लिए कठिन हो रहा है, it is being tough for me. Been अगला शब्द है, बी डबल ई एन, बीन। इसका मतलब होता है ता आ रहा हूं, ती आ रही हूं, ते आ रहे हैं। वाक्य के अंत में अगर आपको दिखता है तो आप बीन का इस्तेमाल करेंगे उसकी अंग्रेजी में। इस्तेमाल सबके साथ होता है तो टेंशन वाले यहाँ पर भी बात नहीं है। जैसे मैं काम करता आ रहा हूँ, आई हैव बीन वर्किंग। मैं काम करता आ रहा हूँ, आई हैव बीन वर्किंग। अब यहाँ पर मैं है, आप, तुम, कुछ भी हो सकता था तो सबके साथ बीन इस्तेमाल होता है। मतलब ही, शी, इट कोई भी नाम होता तो भी चलता, कुछ इशू नहीं है।
राइट। तो बीन का हो गया ये इस्तेमाल। ओके, तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर very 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 important words को हमने कवर किया। ऐसे शब्द जो क्या करते हैं, वाक्यों को आधार प्रदान करते हैं, पहली चीज। दूसरी, आप जो हिंदी में वाक्य कह रहे हैं उसको सही मायनों में, मतलब जो मायने हैं उसके, उसको एज इट इज अंग्रेजी में अगर आप बताना चाहते हैं तो आपको इन शब्दों की जरूरत जरूर पड़ेगी। तो इन शब्दों को नोट्स बना के रख लीजिए, प्रैक्टिस करिए बहुत सारे वाक्य इनके ऊपर बेस्ड, ताकि ये वाक्य जो, ये शब्द जो हैं आपकी ज़बान पर रच बस जाएं और आप अंग्रेजी जब भी बोलें तो आपको समस्या ना हो। क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी है, क्लास को लाइक करना है, क्लास को शेयर करना है। Channel Be Banker spoken English class आप देख रहे हैं, अगर आपने इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जल्दी से कर लीजिए। साथ ही टेंसेस के ऊपर अगर आपको डाउट्स होते हैं, टेंसेस में आपको समझ नहीं आता क्या करें कैसे करें, तो ये वाली जो ई बुक है टेंसेस का फुल कॉन्सेप्ट वाली ई बुक, ये ज़रूर से आप डाउनलोड कर लें। कैसे कर सकते हैं, टेलीग्राम नहीं तो व्हाट्सएप पर आप आ सकते हैं, आप मैसेज कर सकते हैं, दोनों जगह पर आ सकते हैं भाई, कोई समस्या नहीं है। इस नंबर को पहले मोबाइल पर सेव कर लीजिए, व्हाट्सएप नहीं तो टेलीग्राम पर आपने बात कर लेनी है कि मुझे टेंसेस की ई बुक चाहिए। बेसिक प्लस Spoken English की कोर्स इसकी ई बुक के लिए भी व्हाट्सएप टेलीग्राम पर बात कर सकते हैं। मिनी Spoken English कोर्स इसकी ई बुक के लिए भी व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर बात कर सकते हैं। चलो भाई, हमारे पास टाइम नहीं है व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर बात करने का, हमें तो तीनों ई बुक्स जो है वो एक साथ चाहिए। तो डब्ल्यू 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 डॉट ये जो नीचे लाइन लिखा हुआ है इसको अपने मोबाइल ब्राउजर पर टाइप करिए। आप एक ऐसे पेज पर निकलेंगे जहां दिखेगी आपको एक ऐसी पेज जहां पर आप ये तीनों किताबों को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जाइए, किसका वेट कर रहे हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर आपको हर रोज सिस्टमैटिकली क्लासेस भेजी जाती हैं जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होती हैं। तो व्हाट्सएप के लिए आप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर को सेव करके इसका स्टेटस चेक कर लीजिएगा। इनकेस अगर नहीं मिलता है तो मैसेज करके मंगवा लीजिएगा। अच्छा, टेलीग्राम चैनल को कैसे ज्वाइन करना है, सर्च करना है ये वाले नंबर का इस्तेमाल करके, नहीं तो इस लिंक का इस्तेमाल करके, तो आपको बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन जो है वो दिखेगा आपको पेज में और वहां पर आप ईजिली उसको ज्वाइन कर सकते हैं। एक चीज चेक कर लेंगे कि बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन लिखा हुआ हो चैनल के ऊपर और अट्ठारह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हो। Preeti ma'am classes, Preeti ma'am के नोट्स, प्रीति मैम के पीडीएफ, ये जो है चैनल्स अगर आपको दिखते हैं, सबसे पहले तो मुझे बताओ कि कौन है ये लोग, है ना। और दूसरे मैं बता दूं, वहां पर आपको मेरी क्लासेस नहीं मिलेंगी, आपके साथ वहां पर मे भी धोखाधड़ी हो सकती है, तो जरा सावधान रहिएगा। अगर आप फ्री कोर्स या पेड कोर्स दोनों में से कुछ भी करना चाहते हैं तो फ्री कोर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। पेड कोर्स जो है वो आप कर सकते हैं, प्रीमियम Spoken English का कोर्स, बेसिक English रीडिंग का कोर्स, दोनों में से कोई भी कोर्स आप कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। बस टेलीग्राम नहीं तो व्हाट्सएप पर बात कर लो, पता कर लो कि कोर्स कब से शुरू हो रही है और आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर के जो आपकी अंग्रेजी बोलने की जो समस्या है उसका समाधान जरूर करेगी। तो चलिए भाई, मिलती हूँ आपसे आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker spoken English class.